नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official. और अभी जो हम डाटा शेयर करने वाले हैं, मतलब बहुत लोग पूछ रहे थे अभी भी कि जैसे level 6 में जितना सीट है उतना का ज्वाइनिंग नहीं हुआ है, मतलब उतना का पैनल नहीं आया है, तो क्या और चांस है आने का या फिर level 5 में। तो अभी जो बता रहे इसे आपको ये भी पता चल पाएगा कि किसी भी zone में कितना नंबर तक कम हो पाएगा, वो चीज़ दिखाते हैं। सबसे पहले तो एक चीज़ समझिए, अगर आप डाटा एनालाइज करते हैं तो ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। ये जो भी अभी दिखाएंगे किसी एक zone का, तो सिकंदराबाद का ही दिखा रहे हैं ताकि थोड़ा हम और अच्छे से बता पाएंगे उसका। तो ऐसे करके आप अपने zone का चेक कर लीजिएगा। जैसे ये सिकंदराबाद का level 5 का Result है, आप देख सकते हो सिकंदराबाद का, और ये रोल नंबर दिया गया है। तो अभी तक जैसे आप कहीं पे भी देखते हो तो कौन-कौन क्वालिफाई किया है ये आपको पता नहीं चल पा रहा होगा। लेकिन जैसे अगर आप देखो इसको जूम करके आपको हम दिखाते हैं रोल नंबर, ये सब क्वालिफाई है। तो जैसे यहाँ पे अट-, ये अट्ठाईस ग्यारह जो है ये दिया गया है उस zone का है, मतलब जैसे अट्ठाईस सिकंदराबाद का अट्ठाईस ग्यारह। उसके बाद जो आप 92 देख रहे हो ना, नाइन्टी टू, 92 है ओबीसी का कोड, 91 है जनरल का कोड, ठीक है ना। उसी तरह से अगर आप नीचे जाओगे तो 93 और 4 ये जो है वो एससी और एसटी का कोड है, और जो ईडब्ल्यूएस है उसका कोड 95 दिया गया है, समझ रहे हैं, ये 95। तो अगर आपको चेक करना है तो जैसे अगर हमको ही चेक करना होगा तो हम क्या करेंगे कि 1 2 3 4 5, 5 में दिया गया है और फिर एक लाइन से सबका दिया। जैसे अगर आपको 95 देखना है ना तो सारा 95 एक ही जगह दिया गया है, तो आप आसानी से इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। ये काउंट कीजिएगा, फिर 5 से गुना कीजिएगा और ये देख लीजिएगा कि आपके कैटेगरी में कितने लोग क्वालिफाई किए हैं। जैसे अगर मैं इसका देखूं ईडब्ल्यूएस का ही अगर मैं बात करूं तो यहाँ से अगर मैं काउंट करूं कि पहले काउंट कर लेते फिर बताते हैं आपको। तो 44 लाइन में ईडब्ल्यूएस का दिया गया, 44 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 220 के आसपास आया। 220 कैंडिडेट जो है वो ईडब्ल्यूएस से क्वालिफाई किए हैं। मेनली मैं ईडब्ल्यूएस के इसलिए बता रहा क्योंकि मैं उसका थोड़ा डाटा अच्छे से एनालाइज किया हूँ। आप अपने कैटेगरी का, अपने zone का अच्छे से कर सकते हो। तो जैसे 220 कैंडिडेट ईडब्ल्यूएस से क्वालिफाई किए हैं, ये तुमको क्लियर हो गया level 5 में। अब यहाँ पे आके ईडब्ल्यूएस का यहाँ पे अगर आप सीट देखो level 5 में तो 150 के आसपास सीट जो है, थोड़ा दो तीन अधिक दो तीन कम जो भी हो, तो 150 के आसपास जो है वो सीट level 5 में दिया गया है। लेकिन क्वालिफाई कितना है 220 और सीट है 150। उसके बाद आप इसका Cutoff देखो, ये सिकंदराबाद का यहाँ पे है। सिकंदराबाद का अगर आप देखोगे तो जनरल का Cutoff जो था वो 78.31 था और जो ईडब्ल्यूएस का Cutoff था 74.95 है, यानी 95 मान लेते हैं, और ये 78 है। मतलब 78 से ऊपर जिस भी ईडब्ल्यूएस या ओबीसी या जो भी है उनका Cutoff 78 से ऊपर होगा, वो जनरल से क्वालिफाई किए होंगे, और जिनका 78 से लेकर 74.95 के बीच होगा वो क्वालिफाई किए होंगे ईडब्ल्यूएस से। इतना चीज़ आप इधर देख लीजिए। उसके बाद आप आइए रैंक आईक्यू की डाटा में। रैंक आईक्यू का ये जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड किए होंगे अगर चेक करना होगा तो। उसके बाद एलिमिनेट level 6 का देख लीजिएगा, इस पर आइएगा।
यहाँ पे चलते हैं सिकंदराबाद में, एक चीज़ दिखाते हैं आप लोगों को। जैसे सिकंदराबाद में आ गए, अब यहाँ पे ऊपर से हम ये देख रहे हैं कि जो Cutoff था जनरल का वो 78.31 है, तो 78.31 पे चलते हैं। 78.31 पे देखिए कितना तक कम होगा वो भी आपको आइडिया लग जाएगा। 78.31 आप देख सकते हो ई डब्ल्यू एस का यहाँ पे रैंक दिखा रहा है 109, मतलब 109 तक जिसका रैंक आया है वो जनरल से क्वालिफाई है, मतलब ई डब्ल्यू एस का 109 कैंडिडेट जनरल से क्वालिफाई किया है, ठीक है। अब देखिए आप ई डब्ल्यू एस का Cutoff कितना है, 74.95। अब हम 74.95 तक चलते हैं। देखिए ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक ना, लेकिन अगर आप समझ पा रहे हो, मतलब कोशिश करता हूँ समझाने का, समझ ही जाएंगे आप लोग। 74.95, 74.95 चलते हैं 74.95। अब देखिए यहाँ पर आगे 79 पॉइंट, यहाँ पे तो 204वां रैंक आ रहा है, और इससे पहले वहाँ जो हम देखे थे वो 109 था, तो 204 में से 109 घटाएंगे तो अप्रोक्स 100 मान लेते हैं, पंचानवे ही होगा, लेकिन 105 मानते, सॉरी 100 मान लेते हैं, ठीक ना। तो 100 कैंडिडेट जो है वो क्वालिफाई किए हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से, और सीट कितना था, 150 था, यानी 50 कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस से और क्वालिफाई करेंगे। तो आप यहाँ से जो है वो 50 नीचे काउंट कर लो। जैसे कि अब देखिए यहाँ पे कितना इसका आ रहा था 204, तो 204 में आप 50 ऐड कर लो, यानी दो सौ चौवन। दो सौ चौवन रैंक कितना नंबर तक जा रहा है, 254 पे हमको जाना है, वो भी ई डब्ल्यू एस का। ई डब्ल्यू एस कितना तक आ गया ये level 5 में दो सौ इक्यावन, इसी पेज में होगा, तो दो सौ इक्यावन, दो सौ बासठ है, बासठ है, दो सौ इक्यावन, मतलब इक्यावन बहुत, ये तिहत्तर में बहुत लोगों को आ रहा है, यानी तिहत्तर तक। जो तिहत्तर Cutoff है ना ई डब्ल्यू एस का level 5 में कम होके तिहत्तर के आसपास तक जाएगा। तो इतना के आसपास अगर है तो आप उम्मीद रख सकते हो। देखिए आप ऐसे ओ बी सी में भी चेक कर सकते हैं। जैसे ओ बी सी में भी आपको क्या करना होगा कि जैसे 78.31 Cutoff है और जो ओ बी सी का Cutoff है वो 76.31 है, तो इसके बीच में देखिए कितना कैंडिडेट ओ बी सी से क्वालिफाई किए हुए हैं, और फिर कुल सीट देखिए माइनस कीजिए, उसके आगे तक काउंट कर लीजिए। तो ये एक ऑथेंटिक तरीका है। और कितने लोग जो उसे क्वालिफाई किए हैं वो आप अगर Result वाला डाटा देखो तो उससे पता चल जाएगा कि कितने लोग क्वालिफाई किए हैं, आसानी से आप उसको माइनस कर सकते हो, ठीक ना। ये एक आसान तरीका होता है। हालांकि देखिए अभी जैसे मैंने कहा कि 94 जैसे एससी का है, सॉरी एसटी का है, 93 एससी का है, तो अपने आप एडमिट कार्ड से मतलब अपना आप रोल नंबर चेक कीजिएगा, हो सकता है 94 ओबीसी का ही हो, मतलब मैं कंफर्म इतना नहीं हूँ, जनरल का और ईडब्ल्यूएस को तो पता है, पर बहुत बार देखा, मतलब फिर अभी ध्यान से उतर रहा है किसका है। तो ये एक कोड है, आप अपने एडमिट कार्ड पे देख लेना, अगर 94 आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तो 94 ओबीसी का होगा, आप वो देख लेना, क्योंकि जो ये 94 वाला सीन है ना, ये कैटेगरी को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है ना। तो ये आप करके देख लेना और आपको एक आइडिया आइडिया लग पाएगा।
तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। हाँ यार, कोई रिक्वेस्ट नहीं कीजिएगा कि सर इस zone का इस zone का, क्योंकि आप समझ सकते हो ना कितना मुश्किल है। पहले हमको सब कुछ डाउनलोड करना होगा, हर एक zone का हर एक कैटेगरी का सब कुछ करना पड़ेगा। तो आप अगर अपने zone का कर लीजिएगा सब कुछ डाटा तो फ्री है, आसानी से आप और ऑथेंटिक तरीके से कर पाइएगा। और फिर भी कुछ हेल्प चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।